मेरा नंओर आम ए Walmart और आप सभी का मेरे YouTube YouTube channel में सवागत है सबसे पहले तो अगर आपने मेरे YouTube channel को Subscribe नहीं किया तो Subscribe बटन पर click करके Subscribe कर लिजी और पास में जो गंटी का button दिखाया उस पर click करके All notifications को ON कर लिजैं जैसे मेरे चैनल पर नई वीडियो अप्लोड होगी उसकी सूचना तुरंत आपको नौटिफिक्शन द्वारा दे दी जाएगी और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लें और दोस्तों के साथ सेर जरूर करें और कमेंट करके अपने विचार जरूर दें इस वीडियो में मैं आज उन प्रस्णों के बारे में बताऊंगा जो एक्जाम में बार बार पूछे जाते हैं इन प्रस्णों को खास आपके लिए मैंने तयार किया है इनके आने के समाओनडा बहुत ही जादा है तो इनको वह इनको रट लीजिए पढ़ लीजिए ताकि आप पूरे में से पूरे मार्स ला सकें और आपको कोई डिक्कत ना हो तो चलिए क्यूसेन पर चलते हैं पहला कुशन है माही नदी किन राज्यों में बैती है। पहला option है मद्या परदेश राजस्तान, गुजिरात। दूसरा option है गुजिरात उत्तर परदेश, राजस्तान, मद्या परदेश। तीसरा option है पंजाब, उत्तर प्रदेश, राजस्तान, गुजरात. चोता option है उत्तर प्रदेश, राजस्तान, गुजरात. इसका पहला option सही answer है मध्य प्रदेश, राजस्तान, गुजरात. अगले question पे चलते हैं. राजस्तान राज्य में ही पूनत बहने वाली सबसे लंबी नदी का नाम है पहला उप्शन है चंबल दूसरा उप्शन है लूनी तीसरा उप्शन है बनास चोता उप्शन है माही इसका पहला उप्शन चंबल सोरी इसका तीसरा उप्शन बनास सही आंसर है अगले क्यूशन पर चलते हैं बनास नदी जिस जिला समू से नहीं गुजरती है वैं है पहला उप्शन है उदयपूर भीलवाडा चितोडगर टॉंक दूसरा उप्शन है उदयपूर भूंदी भीलवाडा अजमेर तीसरा उप्शन है राज समन उदयपूर अजमेर टॉंक चोता उप्शन है उदयपूर चितोडगर टॉंक सवाय मादवपूर इसका दूसरा उप्शन सही आंसर है अगले क्यूशन पर चलते हैं लीलडी, मेटडी, बांडी, सूकडी किसकी सहाय नदिया है? पहला उप्सन है गंगर, दूसरा उप्सन है, बनास, तीसरा उप्सन है, लूनी, चोता उप्सन है, बेड़च इसका तीसरा उप्सन लूनी सही आंसर है अगले क्यूशन पर चलते हैं अरावली के पश्चिम में बहने वाली एकमात नदी का नाम है पहला उप्सन है, कोठारी, दूसरा उप्सन है, बनास, तीसरा उप्सन है, माही, चोता उप्सन है, लूनी इसका चोता उप्सन लूनी सही आंसर है अगले क्यूशन पर चलते हैं आदी खारी, आदी मीठी कोन सी नदी कहलाती है पहला उप्सन है, लूनी नदी दूसरा उप्सन है, चंबल नदी तीसरा उप्सन है, बनास नदी चोता उप्सन है, बाण गंगा नदी इसका पहला उप्सन लूनी नदी सही आंसर है आगले क्यूशन पर चलते हैं सुमेलित कीजिए एक तरब नदी का नाम दिया गया दूसरी तरब मिलुप्तिस्तान दिया गया इस्तल दिया गया तो इन दोनों को आपने को मिलाना है तो पहला उप्षन पर दे रखा हैं माही तूसरा लूनी तीसरा गंगर चोथा पश्मी ब गाड़ी तो इसका डी ओप्षन सही आंसर है दोस्तों इसका माही खंबात की गाड़ी और लूनी है वो कच्च की रन और गंगर है वो मरस्तुल और पश्मी बनास है वो कच्च की खड़ी इसका तीसरा उप्षन सही आंसर है अगले क्यूशन पर चलते हैं मरुस्तल में भूच्छे का निर्माण किस नदी पर किया गया है पहला उप्षन है बंगर सोरी गंगर दूसरा उप्षन है काटली तीसरा उप्षन है काकनी चोता उप्षन है बनास इसका तीसरा उप्षन काकनी सही आंसर है अगले क्यूशन पर चलते हैं की पर शुमेलित कीजिए इसले करना है एक तरब दिया गया नदी का नाम दूसरे तरब दिया गया है सहायक नदी यहां पर इसका यहां पर जो बनास नदी है पहला उप्सवन है बनास नदी है वो खारी और जो लूनी नदी है उसकी साइक नदी है सूखड़ी और जो माही नदी है उसकी साइक नदी है मोरेन और जो चंबल नदी है उसकी साइक नदी है काली शिंद इस प्रकार इसका दूसरा उप्सन सही आंसर है अगले क्यूशन पर चलते हैं बानगंगा नदी का उद्गम इस्तल है पहला उप्सन है बेराठ जयपूर दूसरा उप्सन है नाङपपहार अजमेर तीसरा उप्सन है भैंस कर चित्तोडगर ज्मेर सही आंसर है अगले क्यूशन पर चलते हैं गंगर नदी के पार्ट को कहते हैं पहला option है ताली दूसरा option है नाली तीसरा option है नाल चोता option है ताली इसका दूसरा option नाली सही answer है अगले question पे चलते हैं मरत नदी के नाम से किस नदी को जाना जाता है। पहला option है कोठारी, दूसरा option है कातली, तीसरा option है गंगर, चोता option है बेडच, इसका तीसरा option गंगर, सही अंसर है। अगले क्यूशन पर चलते हैं चंबल लूनी वे बनास कितने कितने जिलों में बहती है पहला ओप्षन है 555 दूसरा ओप्षन है 666 तीसरा ओप्षन है 888 चोता ओप्षन है 999 इसका दूसरा ओप्षन 666 सही आंसर है अगले क्यूशन पर चलते हैं सिरोई में इस्तित राजस्तान की सबसे अधीक मुचाईन पर इस्तित जील जहां टॉर्ड रॉक वे नॉन रॉक इस्तित है पहला ओप्षन है नक्की जील दूसरा ओप्षन है पंच बद्राज जील तीसरा ओप्षन है लून करण सर जील चोता ओप्षन है उप्यूक्त में से कोई नहीं इसका पहला ओप्षन नक्की जील सही आंसर है अगले क्यूशन पे चलते हैं पिछोला जील को वर्तमान में किस जील से जोड़ा गया है पहला ओप्षन है राज समन्द जील तूसरा ओप्षन है जय समन्द जील तीसरा ओप्षन है फैते सागर चोता ओप्षन है उप्यूक्त सभी इसका तीसरा ओप्षन पैताय सागर जील सही आंसर है अगले क्यूशन पर चलते हैं निम्न लिखित में ऐसुमेलित है एक तरब जील दी गई है और दूसरी तरब जिला पहला ओप्षन है कावेड जील जैसलमेड दूसरा ओप्षन है गेब सागर डूंगरपूर तीसरा ओप्षन है नवलका जील बूंदी चोता ओप्षन है नकी जील इसका सही आंसर है नकी जील जालावाड चोता ओप्षन सही आंसर है अगले क्यूशन पर चलते हैं राजस्तान की खारे पानी की जीलें किस सागर की अवसेंस है पहला उप्षन है लाल सागर दूसरा उप्षन है हिंद महा सागर तीसरा उप्षन है टेतिस सागर चोता उप्षन है जांगल सागर इसका तीसरा उप्षन टेतिस सागर सही आंसर है अगले की उस्चन पर चलते हैं राज्ये में खारे पानी की सरवादी जीलें किस जीले में है पहला उप्षन है बाड मेर दूसरा उप्षन है चूरू तीसरा उप्षन है वीकाने चोता उप्षन है नागोर इसका चोता उप्षन नागोर सही आंसर है अगले क्यूशन पे चलते हैं बहु उद्देश ये नदी घाटी पर्योजनाओं को आधुनी भारत का मंदीर किस ने कहा पहला उप्शन है पंडित जवार लाल नहरू दूसरा उप्शन है डाक्टर राजिंदर प्रशाद तीसरा उप्शन है इंद्रा गांदी चोता उप्शन है मात्मा गांदी इसका पहला उप्शन पंडि जवाल लाल नहरू सही आंसर है अगले क्यूशन पे चलते हैं तालावों द्वारा सिंचित सरवादी छेतर किस जिले में है पहला उप्शन है कोटा दूसरा उप्शन है बूंदी तीसरा उप्शन है भीलवाडा चोता उप्शन है पाली इसका तीसरा उप्शन भीलवाडा सही आंसर है वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राब के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद